सो दिल्ली यूनिवर्सिटी की रैंक लिस्ट आज आने वाली है। और क्या तुम लोगों को रैंक से डर लग रहा है? अगर तुम लोग भी ये सोच रहे हो कि भाई तुम्हारी तो रैंक जो है वो ऊपर नीचे हो सकती है, तुम्हारी रैंक बहुत ज़्यादा आ जाएगी, तुम लोगों को दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं मिल सकता। सो यार ये वीडियो जो है वो बिल्कुल ही तुम्हारे लिए होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं तुम लोग को बताऊंगा कि तुम लोग कैसे अपनी जो सीट है वो रिजर्व कर सकते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर। लेकिन इसी के साथ साथ एक और चीज़ मैं यहाँ पे तुम लोग को इंपॉर्टेंटली बता देता हूँ, वो चीज़ है यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में सोसाइटीज़ के ऊपर। अब काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको यही नहीं पता दिल्ली यूनिवर्सिटी में सोसाइटीज़ क्या होती है। इसी के साथ साथ कुछ स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में तुम लोगों को स्कॉलरशिप्स कैसे मिलेगी। सो आज वाली वीडियो के अंदर मैं तुम लोगों को ये सब चीज़ें बताने वाला हूँ। कुल मिला के तीन चीज़ें मैं तुम लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले तुम लोग अपनी जो सीट है उसको रिजर्व कैसे कर सकते हो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, वो भी फर्स्ट कट ऑफ के अंदर। सेकंड चीज़ मैं तुम लोग को बताऊंगा सोसाइटीज़ के बारे में कि तुम लोग एक सोसाइटी से दूसरी सोसाइटी में जाके कैसे दूसरे कॉलेजेस में भी प्लेसमेंट ले सकते हो। इसी के साथ साथ तीसरी चीज़ मैं तुम लोगों को ये बताऊंगा कि तुम लोगों को दिल्ली यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप कैसे मिल सकती है। सो ये वीडियो तुम लोगों के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो सबसे पहले तो भाई हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे रैंक लिस्ट की। तो देखो आज यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी रैंक लिस्ट निकाल देगा, जो कि यहाँ पे पाँच बजे के आसपास तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाएगी। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि भाई रैंक लिस्ट तो आ जाएगी, लेकिन तुम लोगों को उसका करना क्या है। तो देखो जैसे ही यहाँ पे रैंक लिस्ट जो है वो जारी हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पे काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स है वो यहाँ पे एक गलती करेंगे कि यार वो लोग अपनी प्रेफरेंस शीट चेंज नहीं करेंगे। मतलब कि तुम लोगों को प्रेफरेंस शीट में रीऑर्डर का ऑप्शन मिलता है, लेकिन भाई काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स है वो यहाँ पे ये मिस्टेक करते हैं कि उनको लगता है प्रेफरेंस शीट तो बन गई, तो अब रीऑर्डर करके फायदा क्या है। सर मैं तुम लोगों को बताता हूँ कि यार Preference list जो है वो रीऑर्डर करना यहाँ पे बहुत ज़रूरी होता है, ताकि तुम लोगों को यहाँ पे फर्स्ट अलॉटमेंट में ही कोई कॉलेज मिल जाए। सो मान लो कि मैंने यहाँ पे B com honours, B M S और यहाँ पे इकोनॉमिक्स ऑनर्स के लिए अप्लाई किया था। वहीं यहाँ पे बी कॉम ऑनर्स के अंदर मेरी रैंक पाँच हज़ार आ रही है, बी एम एस के अंदर मेरी रैंक सौ आ रही है, एंड इसी के साथ साथ इकोनॉमिक्स ऑनर्स के अंदर मेरी रैंक यहाँ पे पाँच सौ आ रही है। तो भाई अब यहाँ पे तुम लोगों को इससे ये पता चल जाएगा कि तुम लोगों को यहाँ पे प्रेफरेंस शीट में ऊपर बी एम एस को डालना चाहिए, क्योंकि बी एम एस में तुम्हारी रैंक अच्छी है। इसका ये मतलब बनता है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में तुम लोगों को जल्दी एडमिशन मिल जाएगा। सो फर्स्ट कट ऑफ में तुम लोगों को जल्दी एडमिशन मिल जाएगा अगर तुम लोगों ने Preference list अच्छे से बनाई होगी तो। अब Preference list इसीलिए रीऑर्डर करना जरूरी है। इसी के साथ साथ काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट आता है कि क्या हम लोग प्रेफरेंसेस में कुछ ऐड कर सकते हैं या डिलीट कर सकते हैं। सो गाइस ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि तुम लोग ऐड या कुछ डिलीट कर सकते हो, क्योंकि अगर तुम लोग ऐसा करते हो तो एक और कोर्स यहाँ पे ऐड हो सकता है, जिसकी वजह से जो रैंक है वो फिर से ऊपर नीचे हो सकती है, इसलिए ये बिल्कुल भी अलाउड नहीं किया जाता। इसी के साथ साथ तुम लोग सिर्फ एक चीज़ कर सकते हो, वो है रीऑर्डर करना। एंड इसलिए मैं तुम लोग को बता रहा हूँ कि यार रीऑर्डर उसी अकॉर्डिंग करना जिसमें तुम्हारी यहाँ पर रैंक अच्छी बन रही है। लाइक अगर मान लो तुम लोगों ने मल्टीपल कोर्सेज फिल किए जिसके अंदर तुम्हारी रैंक सबसे ज़्यादा अच्छी आ रही है, उसी को तुम लोग यहाँ पे फिल करना। अब यार वो बात अलग है तुम्हारा अगर उस चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है तो, लेकिन यार अगर तुम्हारा इंटरेस्ट ही नहीं है तो तुम लोगों ने वो प्रेफरेंस शीट में क्यों ही डाला। पर मान लो अगर तुम लोगों को सिर्फ दिल्ली यूनिवर्सिटी में एडमिशन ही चाहिए, तुम लोगों को कोई सा भी कोर्स चल जाएगा। तो इसलिए मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ कि रैंक के बेसिस पे देखना। लेकिन इसी के साथ साथ एक बड़ी बात ये है कि भाई दिल्ली यूनिवर्सिटी में कंपटीशन इतना है, अगर तुम लोग बीकॉम के लिए अप्लाई करोगे, बीकॉम ऑनर्स के लिए अप्लाई करोगे, कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई करोगे, तो भाई कंपटीशन बहुत ज़्यादा है उन सब चीज़ों में। तो तुम लोग तब क्या कर सकते हो। सो इसके लिए तुम लोग हेल्प ले सकते हो यहाँ पे College Vidya की।
यानी कि डिस्टेंस लर्निंग या फिर ऑनलाइन लर्निंग की। सो इसके लिए तुम लोगों को सबसे पहले आ जाना है College Vidya की वेबसाइट पे।
जस्ट आ जाना है College Vidya की वेबसाइट पे एंड ये जो वेबसाइट है तुम लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे काफ़ी सारे जो ऑनलाइन कोर्सेज है वो यहाँ पे कंपेयर करके तुम लोगों को दिखाएगी। तो जैसे कि मैं यहाँ पे यूजी कोर्सेज में चले आता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे बीबीए को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद ये तुमसे थोड़ी सी डिटेल मांगेगा एंड ये भाई कोई भी स्कैम नहीं है, तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है वी डोंट स्पैम, सो तुम लोग इसको चेक कर सकते हो। एंड इसके बाद जैसे ही तुम लोग यार फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पे क्लिक करोगे, तुम लोगों से यहाँ पे क्वेश्चन पूछेंगे कि भाई तुम लोग कितने घंटे तक यहाँ पे दे सकते हो स्टडीज़ को अपनी, एंड इसके बाद तुम लोगों का बजट ऑप्शंस क्या है, एंड उसके अंदर ये तुम लोगों को दिखा देगा एंड ये तुम लोगों के लिए बेस्ट से बेस्ट यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करके दे देगा। तो मैं यहाँ पे जस्ट भर देता हूँ एंड अबव एट्टी परसेंट भर देते हैं परसेंटेज के अंदर। एंड इसके बाद यहाँ पे मैंने सारा का सारे जितना भी था सबमिट कर दिया है। अब इसके बाद ये थोड़ी देर लोड होगा एंड इसके बाद यहाँ पे ये देख लो गाइस मेरे पास यहाँ पे आ चुके हैं एंड इसके अंदर सब कुछ लिखा हुआ है, जितनी भी जानकारी है तुम लोग ले सकते हो। यहाँ पे फीस कितनी तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाती है। शो मोर पे अगर मैं इसमें क्लिक करूँगा तो शो मोर पे मेरे को देखने के लिए मिल जाएगी और यूनिवर्सिटीज़। अब तुम लोग चाहो तो इनको भाई कंपेयर भी कर सकते हो एंड इसकी फ़ीस भी चेकआउट कर सकते हो या फिर इसके अंदर सैलरी की हाइक कितनी मिलेगी वो भी चेक कर सकते हो। सो वो जैसे कि मैं कंपेयर नाउ पे क्लिक करूँगा तो मेरे को यहाँ पे सारे की सारे फीचर्स इसके दिखने शुरू हो जाएंगे कि सर्टिफिकेट तुम लोगों को कैसे मिलेगा।
साथ साथ तुम लोगों को इसके अंदर इजी ईएमआई के ऑप्शंस भी देखने के लिए मिल जाएंगे। प्लस तुम लोगों को यहाँ पे डेडिकेटेड काउंसलर देखने के लिए मिल जाएगा जो कि एडमिशन से प्लेसमेंट तक मिलेगा। पोस्ट एडमिशन सर्विसेज भी है इसमें जो कि प्लेसमेंट तक तुम लोगों को दिखने वाली है।
सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके वहाँ से जल्दी से चेकआउट कर लो।
सो, अब बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे सोसाइटीज़ की कि भाई सोसाइटीज़ यहाँ पे किस तरीके से वर्क करती है और दिल्ली यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप्स किस तरीके से मिलती है। तो देखो यार यहाँ पे सोसाइटीज़ क्या है, कुछ यहाँ पे ग्रुप होता है यहाँ पे स्टूडेंट्स का एंड कुछ सीनियर्स का भी होता है, जहाँ पे तुम लोग एक साथ एक ही चीज़ कर सकते हो। मतलब कि मान लो सिंगिंग की यहाँ पे तुम लोगों को सोसाइटीज़ देखने के लिए मिल जाती है जिसमें काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सिंगिंग करते हैं। एंड इसी के साथ साथ डांस सोसाइटीज़ हो जाती है, थिएटर सोसाइटीज़ हो जाती है, सिनेमाटोग्राफी जिन लोगों को सीखनी है उनके लिए सिनेमाटोग्राफी सोसाइटीज़ हो जाती है। एंड तुम लोगों को दिल्ली यूनिवर्सिटी में काफ़ी सारी सोसाइटीज़ देखने के लिए मिल जाती है। मतलब कि तुम लोग इन सोसाइटीज़ को ज्वाइन कर सकते हो एंड फिर देख सकते हो तुम्हारा इंटरेस्ट किस चीज़ के अंदर ज़्यादा लाई कर रहे हैं एंड उसी चीज़ को तुम लोग आगे कर सकते हो अपने कॉलेज लाइफ के बाद। बट इन सब के साथ साथ मैं तुम लोगों को एक और चीज़ बता दूं, लाइक जब फेस्ट वीक आएगा ना तो फेस्ट वीक के अंदर यहाँ पे कॉम्पिटिशन होते हैं, काफ़ी सारे कॉलेजेस की जो सोसाइटीज़ होती है वो एक साथ लड़ती है। लाइक मान लो कि तुम्हारा कॉलेज है केशव महाविद्यालय एंड वहाँ की जो सिंगिंग सोसाइटी है वो यहाँ पे रही है दूसरी सोसाइटी से, एंड ऐसी करके यहाँ पे सोसाइटीज़ के अंदर ये सब चलता रहता है। अब इसी के साथ साथ बात कर लेते हैं भाई कि ये कैसे होता है कि यार जो प्लेसमेंट्स है वो यहाँ पे तुम लोग किसी दूसरे कॉलेज के अंदर दे सकते हो। सो देखो मान लो कि मैं अगर किसी सोसाइटी के अंदर जुड़ा हुआ हूँ एंड वो जो सोसाइटी थी वो यहाँ पे दूसरे कॉलेज के अंदर भी चलती है, तो इसका ये मतलब बनता है कि भाई मैं यहाँ पे दूसरे कॉलेज में भी प्लेसमेंट दे सकता हूँ फ्रॉम द सोसाइटी के थ्रू। एंड ये सारी बात भाई बिल्कुल ही सही बता रहा हूँ मैं तुम लोगों को, क्योंकि यार सोसाइटी ऐसी वर्क करती है कि यार वो तुम लोगों को लिंक करवाती है। एंड अगर मान लो कि यार तुम लोग किसी एक कॉलेज में हो, पर्टिकुलर कॉलेज में, तो ऐसा नहीं होगा कि भाई तुम लोग सिर्फ उधर तक ही दोस्त बना सकते हो, तुम लोग दूसरे कॉलेजेस में भी जा सकते हो फेस्ट के लिए। एंड अगर वो सोसाइटी दूसरे कॉलेज में भी एक प्रेजेंट है तो तुम लोग उधर के भी दोस्त बना सकते हो। एंड इसलिए यार सोसाइटी सबसे बड़ी पार्ट है यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर।
एंड इसी के साथ साथ यार तुम लोग इंटरव्यू दे सकते हो जब तुम लोगों को प्लेसमेंट के लिए जाना है तो, एंड सोसाइटीज़ के थ्रू ही होता है ये सारा काम। बट अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एक और सबसे बड़ी चीज़ के लिए कि भाई तुम लोगों को स्कॉलरशिप कैसे मिलेगी दिल्ली यूनिवर्सिटी में। तो देखो काफ़ी सारे जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे दूसरे स्टेट से आते हैं दिल्ली के अंदर। सो उन लोगों को सबसे पहले तो भाई यहाँ पे पीजी या हॉस्टल का किराया देना पड़ता है, जो कि यहाँ पे टेन टू ट्वेल्व थाउजेंड यहाँ पे तुम लोगों को देखने के लिए मिल जाता है पर मंथ का। एंड इसलिए यार वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है स्टूडेंट्स को कि यार वो लोग इतना खर्चा तो उठा ही रहे, इसके साथ साथ कॉलेज की फ़ीस भी उन लोगों को पे करनी पड़ेगी। सो यहाँ पे तुम लोगों को कॉलेज की फ़ीस में रिलैक्सेशन कैसे देखने के लिए मिल सकता है, या फिर तुम लोग कह सकते हो कि स्कॉलरशिप तुम लोगों को कैसे देखने के लिए मिलेगी। सो देखो अगर तुम लोगों को यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी में स्कॉलरशिप चाहिए तो तुम लोगों को भाई जो फर्स्ट ईयर है ना तुम्हारा, उसके अंदर तुम लोगों को अच्छे मार्क्स लाने पड़ेंगे। लाइक कुछ कुछ में होता है कि यार तुम लोग को एस सी एस टी के नाम पे भी यहाँ पे तुम लोग को स्कॉलरशिप देखने के लिए मिल जाती है कॉलेजेस से। एंड इसी के साथ साथ अगर तुम लोग जनरल के अंदर लाई करते हो तो तुम लोगों की यहाँ पे फर्स्ट मेरिट निकाली जाएगी, मतलब कि यार तुम लोगों को फर्स्ट ईयर में यहाँ पे कितने नंबर के आसपास आ रहे हैं, एंड उस हिसाब से यार अगर तुम्हारे नंबर सही आ रहे हैं, कोई क्राइटेरिया होता है अगर तुम लोग उसको यहाँ पे फॉलो कर रहे हो या फिर तुम्हारी जो इनकम लेवल है वो यहाँ पे वन लाख से नीचे है इनकम सर्टिफिकेट के अंदर, तो तुम लोगों को यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल जाएगी। अब भाई मिलेगी कैसे ये भी तो बता देता हूँ। सर तुम लोगों को देखो स्कॉलरशिप कैसे देखने के लिए मिलेगी। सो सबसे पहले तो इसका ये वो है सोर्स कि तुम लोग यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी खुद जब निकालता है तो यार हर कॉलेज यहाँ पे अपनी अपनी अलग अलग यहाँ पे स्कॉलरशिप देखने के लिए मिल जाती है। तो अलग अलग तुम लोगों को यहाँ पे स्कॉलरशिप देखने के लिए मिलेगी। तो यार जो तुम्हारा कॉलेज है ना वही तुम लोगों को यहाँ पे सबसे पहले आके बताएगा, मतलब कि एक ग्रुप होता है यहाँ पे कॉलेजेस का, एंड उन कॉलेजेस के ग्रुप में यहाँ पे तुम लोगों को सबसे पहले देखने के लिए मिल जाएगी। लाइक मान लो कि मैं हूँ अगर केशव महाविद्यालय कॉलेज में एंड मैं बीकॉम ऑनर्स परस्यू कर रहा हूँ, तो वहाँ पे एक ग्रुप बना होगा पहली व्हाट्सएप के अंदर, एंड उसके बाद यहाँ पे जो प्रिंसिपल या फिर कोई भी अदर स्टाफ है यहाँ कॉलेज का, वो यहाँ पे मेरे को सबसे पहले यहाँ पे नोटिफाई कर देगी कि स्कॉलरशिप आ चुकी है, तुम लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। एंड ऐसे ही काफ़ी सारे कॉलेजेस के अंदर होता है, तो तुम लोग उससे भी यहाँ पे स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर देते हो। अब बात कर लेते हैं भाई साइंस वाले स्टूडेंट्स के लिए। साइंस वाले स्टूडेंट्स को यहाँ पे एक इंस्पायर मिलती है, जो कि ऑफकोर्स साइंस वाले स्टूडेंट्स के लिए, सो वो भी एक टाइप के स्कॉलरशिप हो सकते हैं, तुम लोग उसके बारे में भी यहाँ पे रिसर्च कर सकते हो। एंड यार ये वाली वीडियो रहेगी यहीं तक, मिलते हैं तुम लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब।